हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 ऑफिशियल में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो आपके लिए ये चैनल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आज की इस मॉर्निंग न्यूज़ में मैं आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट खबर बताने वाला हूं और ये खबर हर भारतीय को खुशी से भर देगी। तो साथियों, क्या खबर है, आप देखते रहिए। आप जानते हैं हिंदी भाषा इंडिया के अंदर एक महत्वपूर्ण स्थान रखती है। अभी क्या हुआ है कि अबू धाबी के अंदर हिंदी को कोर्ट की तीसरी आधिकारिक भाषा बना दिया गया है। मतलब जो अबू धाबी है उसमें क्या हुआ है कि कोर्ट की तीसरी जो आधिकारिक भाषा होती है वो क्या बनाई है, हिंदी बनाई है। तो साथियों, ये एक अच्छी खबर है Indians के लिए। और आपकी जानकारी के लिए मैं कुछ आपको तथ्य बता देता हूं, और ये क्वेश्चन आपके किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि हाल ही में हिंदी को किस देश की आधिकारिक तीसरी आधिकारिक भाषा बनाया गया, मतलब कोर्ट की तीसरी आधिकारिक भाषा बनाया गया। तो साथियों, ये क्वेश्चन आ सकता है। तो आपकी जानकारी के लिए मैं कुछ तथ्य और आपको बता देता हूं कि सबसे पहले जो संयुक्त अरब अमीरात है, मतलब यूएई है, तो इसमें क्या है कि भारत के जो लोग रहते हैं वो 26 लाख के लगभग हैं। मतलब 26 लाख भारत के लोग अबू धा ये संयुक्त अरब अमीरात है उसमें रहते हैं। और जो कि कुल आबादी, जो यूएई की कुल आबादी है उसका 30 फीसद है, मतलब 30 फीसदी, 30 परसेंट लोग इंडियन हैं यूएई के अंदर। तो इसको हिंदी को तीसरी आधिकारिक भाषा बनाने का कारण क्या है कि Indians के साथ अगर कुछ गलत होता है तो उनके पक्ष में बातें रखी जा सके, उनके, उनको उनका हक मिल सके। तो ये एक अच्छी पहल की है और बहुत अच्छा काम किया है। इसके लिए मैं जो यूएई है उनकी सराहना करता हूं।
और आपकी जानकारी के लिए आपको एक बात और बता देता हूं, जो यूएई है इसकी जो कुल आबादी है, कुल आबादी में दो तिहाई विदेशी प्रवासी हैं, मतलब दो तिहाई विदेशी प्रवासी हैं। और भारत के लोग कितने हैं? 26 लाख के लगभग इंडियन लोग इसमें रहते हैं। तो साथियों, ये एक अच्छी खबर है और ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, तो आप ध्यान रखें। ये जो न्यूज है ये कब की है? 11 फरवरी 2019 को न्यूज़पेपर की न्यूज़ है ये। तो उम्मीद है कि सारी चीजें आपको समझ आई होंगी। और आपको बता देता हूं, इससे पहले क्या था, अरबी अंग्रेजी, जो अबू धाबी कोर्ट में मतलब जो पहले लैंग्वेज थी वो कौन सी थी? अरबी और अंग्रेजी। और इसके साथ अब क्या हो गई? हिंदी भी हो गई। तो इंडिया के लिए बहुत अच्छी बात है, खुशी की बात है कि हमारी राष्ट्रीय भाषा को वहां पर आधिकारिक भाषा बनाया गया है। तो साथियों, अगर आपको न्यूज अच्छी लगी तो अपने व्यूज जरूर दें। Good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।